नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। आप सबों के सुख, शांति और समृद्धि की मैं ईश्वर से कामना करता हूं। प्रत्येक दिन की तरह आज भी एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक से आप लोगों को रूबरू कराने वाला हूं मैं। आ, मैंने आप लोगों से याद होगा कि एक दिन पांच फार्मा स्टॉक्स आप लोगों को रिकमेंड किया था। आ, मैं आपको बताता हूं one by one. Titan Biotech, Guj Themis Biosyn, IOLCP और डिविस लैब और अरबिंदो फार्मा। तो उसी दिन मैंने आप लोगों से वादा किया था कि IOLCP एक बहुत ज़बरदस्त स्टॉक है और एक दिन मैं आप लोगों को इसका Indepth Analysis प्रेजेंट करूंगा। तो देखिए, आज मैं अपना वादा पूरा कर रहा हूं और IOLCP ये एक केमिकल एंड फार्मा दोनों में डील करने वाली बहुत ही ज़बरदस्त फंडामेंटल्स वाली कंपनी है, जो देखकर आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको लेकर आया हूं बीएसई के वेबसाइट पे, जहां IOLCP के सारे फंडामेंटल्स मौजूद हैं। यहां देखिए, EPS unbelievable 75 rupees, PE देखिए 9.52, जबकि इसका सेक्टर पीई बहुत ज़बरदस्त है, 35 के आसपास है। मतलब कि सेक्टर के पीई से लगभग वन बाई फोर्थ पर ये ट्रेड कर रहा है। इसका पीबी है, प्राइस टू बुक वैल्यू 3.85 है और आरओई ये देखिए कितना ज़बरदस्त है, 40.44। जनरली जो लोग मुझे फॉलो करते हैं उन सबको ये पता है आ, कि मैं जितने भी जब भी स्टॉक का Indepth Analysis करता हूं तो एक बात बताया करता हूं कि पीई जितना कम हो ये शो करता है कि वो स्टॉक आपके लिए कम वैल्यूएशंस पर, चीपर वैल्यूएशंस पर अवेलेबल है। और आरओई और आरओसी, इसमें आरओसी जनरली बीएसई के साइट पर मिलता नहीं है, आरओई है, दोनों आसपास ही होते हैं जनरली। आरओई जो है 20 के आसपास होना चाहिए तो वो स्टॉक काफ़ी बेहतर माना जाता है। तो देखिए, पीई के लिहाज से जो सेक्टर पीई है उसके सिर्फ वन बाई फोर्थ पे ट्रेड कर रहा है, क्योंकि सेक्टर पीई 35 है जबकि इसका पीई 9.52 है। और आरओई जो है 40.44 है, जबकि 20 वाले ही इतने बेहतरीन माने जाते हैं। तो आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिसका रिटर्न ऑन इक्विटी आरओई, आरओई मतलब return on equity, equity capital को का यूज़ करके कोई कंपनी कितना रिटर्न जनरेट कर रही है, इसको हम आरओई बोलते हैं। ये परसेंटेज है बेसिकली। तो आरओई इसका 40.44% है, मतलब एक लाख रुपए को एक लाख चालीस हज़ार बना रही है, यानी कि चालीस हज़ार का उसमें रिटर्न है, जनरेट कर पा रही है। तो देखिए इसका पीई कितना ज़बरदस्त है, वैल्यूएशंस में भी बहुत चीप और आरओई यानी कि परफॉर्मेंस में बेहतरीन से भी बेहतरीन। अब देखिए, आपको लिए चलता हूं मैं टिकर टेप पर, जहां पर इसके और भी फंडामेंटल्स की हम चर्चा करते हैं। IOLCP पर आप लोगों को इसका प्राइस जो दिख रहा है टॉप पे सात सौ अठारह रुपया, सेवन हंड्रेड एटीन रुपीज़। और अभी ये जो क्रैश आया था मार्केट में पिछले मंडे को, उस दिन काफ़ी सारे स्टॉक्स काफ़ी नीचे चले गए थे तो IOLCP जो है ये भी आ, करीब करीब 670 के आसपास, 660 के आसपास चला गया था और वहाँ से उठकर अभी ये 718 के आसपास ट्रेड कर रहा है। उस दिन चूँकि स्थिति बहुत ख़राब थी मार्केट की तो ये थोड़ा नीचे चला गया था और दरअसल वो एक अपॉर्चुनिटी थी जब आप लोगों ने इसको ज़ोरदार ढंग से एक्यूमुलेट करना था। देखिए, जिन लोगों ने 670 के आसपास, 660 के आसपास एक्यूमुलेट किया होगा, आज भी वो लगभग सिर्फ एक हफ्ते के अंदर अंदर, अभी ये 718 पे ट्रेड कर रहा है, तो एक हफ्ते के अंदर अंदर उन्होंने लगभग आठ दस परसेंट का रिटर्न तो बना ही लिया है। लेकिन मैं एक बड़े रिटर्न की बात कर रहा हूँ। अभी ये 718 पे ट्रेड कर रहा है, देखिएगा बहुत विस्फोटक ढंग से, बहुत ही एक्सप्लोसिव वे में ये भागेगा, क्योंकि इसके फंडामेंटल्स इतने ज़बरदस्त हैं और इसके रिजल्ट्स इतने बेहतरीन होते हैं, वो आपको अभी पता चल जाएगा इसके फाइनेंशियल एनालिसिस से। तो सबसे पहले आपने इसका आज का प्राइस देख लिया, सात सौ अठारह रुपया, सेवन हंड्रेड एटीन रुपीज़, और उसका इंट्रिंसिक वैल्यू देखिए, इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट, इसमें एक इंट्रिंसिक वैल्यू सबसे टॉप पे आ रहा है। Current price is less than the intrinsic value, यानी कि जो इसका इंट्रिंसिक वर्थ है, इंट्रिंसिक वैल्यू है, उससे भी कम प्राइस पर आपके लिए आज अवेलेबल है। तो इस मौके को ग्रैब करिए और मेरे विचार से इसमें आप थोड़ा स्टडी करिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी बात करिए, क्योंकि एक बेहतरीन मौका दे रहा है। भागेगा तो पकड़ना मेरे ख्याल से बड़ा मुश्किल होगा इसको। अब देखिए, फोरकास्ट एंड रेटिंग्स है ना, हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट, जितने भी एनालिस्ट इसको कवर कर रहे हैं सब के सब hundred percent analyst have suggested that investors can buy this stock, सब के सब इसको बाई करने के लिए बोल रहे हैं। इसका फाइनेंशियल ट्रेंड देखें देखेंगे तो आपको और भी इसमें आश्चर्य होगा। देखिए, 2017 से लेकर 2020 तक हर एक ईयर का सेल्स और प्रॉफिट का इसमें जो डाटा है प्रेजेंट किया गया है। और 2017 में जो इसका सेल्स था वो 0.71 देख रहे हैं आप, ये 1000 करोड़ में है दरअसल, तो इसका सेल्स 710 करोड़ था और प्रॉफिट नील है, ऑलमोस्ट नील, कुछ नहीं दिख रहा है आपको। 2018 में जो सेल्स है 990 करोड़ हो जाता है और जो प्रॉफिट है वो 30 करोड़ हो जाता है। और 2019 में जो सेल्स है वो बढ़कर 1.70 यानी कि 1700 करोड़ हो जाता है। और 2020 में ये सेल्स बढ़ के 1910 करोड़ हो जाता है। तो 0.7 यानी 710 करोड़ से लेकर 1910 करोड़ की जो जर्नी इसने तय की है पिछले चार सालों में, तो आप देखेंगे कि इसमें लगभग 250 परसेंट से ज़्यादा का ग्रोथ है। ये मैं सेल्स की बात कर रहा हूँ, है ना। और प्रॉफिट की बात कर लीजिए तो प्रॉफिट 2017 में बिल्कुल मिनिस्क्यूल था, बिल्कुल नील टाइप था, जो कि दिख भी नहीं रहा है कितना था।
और उसमें कुछ फिगर्स भी नहीं लिखे हुए हैं, लेकिन वो बढ़ते बढ़ते 30 करोड़, फिर 240 करोड़ और अब 360 करोड़, मतलब इतना एक्सप्लोसिव वे में ये बढ़ा है जिसकी कल्पना करना किसी भी स्टॉक के लिए, किसी भी स्टॉक में पॉसिबल नहीं है। इतनी ज़बरदस्त ग्रोथ इसने दी है। अब मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा। देखिए, इसमें increase total promoter holding in last six months, promoter holding in the company has increased by 1.80%। और ऐसा कब होता है? जब प्रमोटर अपना स्टेक बढ़ाए। इसका क्या मीनिंग होता है? इसका मीनिंग है कि प्रमोटर को उस कंपनी के ग्रोथ में ज़्यादा और ज़्यादा कॉन्फिडेंस है, क्योंकि इस कॉन ये कॉन्फिडेंस ही है कि कंपनी बहुत ग्रो करेगी, इसलिए प्रमोटर अपना स्टेक बढ़ा रहा है। अगर प्रमोटर्स को ये लग जाता है कि कंपनी अच्छा नहीं करेगी तो वो अपना स्टेक घटाते हैं, ना कि बढ़ाते हैं। तो स्टेक बढ़ाने का ये जो मतलब है वो इस वो इस कंपनी के लिए बहुत ही एक पॉजिटिव फैक्टर है। इस बात को भी ध्यान में रखिए। अब मैं आप लोगों को इसके लाइफ चार्ट की ओर ले चलूँगा और दिखाऊंगा कि इसने किस कदर अपने पूरे लाइफ में परफॉर्म किया है। देखिए, 2011 से थोड़ा पहले, यानी कि 2010 नवंबर दिसंबर लग रहा है मुझे, मैं भी थोड़ा मैं गलत हो सकता हूँ क्योंकि लाइफ चार्ट पर मैं अक्सर बताता हूँ आप लोगों को, बहुत कुछ क्लियर दिखता नहीं है। तो 2010 के एंड में और 11 के शुरुआत में ये कंपनी लिस्ट हुई थी और लगभग पैंसठ रुपये पे लिस्ट हुई थी। उसके बाद लगातार इसमें फॉल बना रहा और वो फॉल करीब करीब 2014 में आके पैंसठ रुपये का स्टॉक हो गया सिर्फ और सिर्फ पंद्रह रुपये का, पंद्रह सोलह रुपया दिख रहा है मुझे। और अब 2014 में, 2014 में पंद्रह रुपये का ये स्टॉक आज बढ़कर हो चुका है, जो जो हाई को टच करके हाल में आया है कुछ दिनों पहले, वो हाई था नाइन हंड्रेड रुपीज़ का। यानी कि पंद्रह से अगर आप 900 को देखें तो ये सिक्सटी एक्स मल्टी बैगर है। इसने साठ गुना रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। परसेंटेज में बोलें तो छः हज़ार परसेंट का रिटर्न इसने अपने इन्वेस्टर्स को दिया है। अगर बात करें 2020 की, तो 2020 में जनवरी जनवरी के आसपास ये स्टॉक बेयरली 170 के आसपास ट्रेड कर रहा था, जो मुझे दिख पा रहा है 170 के आसपास ट्रेड कर रहा था। और फिर मार्च से थोड़ा पहले इसने 320 को टच किया था। यानी कि इसका जो रिजल्ट था एक्चुअली आज आने लगा था, जो बेहतरीन जो इसका परफॉर्मेंस था वो इन्वेस्टर्स की नज़र में था। तो देखिए कि सिर्फ दो महीने में ही ये डबल हो चुका था। जनवरी से लेकर मार्च तक देखें तो 160-70 से बढ़कर ये 310 के आसपास आ चुका था, 320 के आसपास।
तो ऑलमोस्ट डबल हो गया था। लेकिन फिर मार्च में बहुत बड़ा मार्केट क्रैश हुआ, सब लोग जानते हैं कोविड के चलते। और फिर इसने जो है 150 का लो टच किया, 150 का, 150 रुपये पर आ गया। और देखिए उसके बाद इसमें जो एक तरफा रैली आई है तो इसने 900 को टच किया है। तो 150 के लो से मार्च में 150 का लो बनाकर और इसने लगभग सितंबर के आसपास 900 का लेवल टच किया है। 150 से 900 को देखेंगे आप तो छः गुना बढ़ा है ये सात आठ महीनों में या नौ महीनों में, इस लगभग छः गुना का रिटर्न ये दे चुका है। 600 परसेंट माइंड बॉगलिंग रिटर्न दिया है इसने। फिर वहाँ से गिरावट रही, क्योंकि एक बार जब पीक पर चला जाता है तो फिर गिरावट भी होती है, स्वाभाविक है, ये कोई स्टॉक मार्केट के लिए आश्चर्यजनक बात नहीं है। और फिर वहाँ से देखिए, वहाँ से गिर के साढ़े छः सौ के आसपास आया, फिर थोड़ा उठा, फिर आठ सौ के आसपास आया, फिर थोड़ा गिरा। तो अभी इस गिरावट में लगभग 718 के आसपास आपको मिल रहा है। पर चूँकि इसका पी बहुत ही लो है और इसका आरओई बहुत ही भयंकर है और इंट्रिंसिक वैल्यू से कम पे ट्रेड कर रहा है। देखिए, मैं एक चीज़ हमेशा कहा करता हूँ आप लोगों से कि मार्केट ओवर वैल्यूड है, मार्केट में ज़बरदस्त फॉल आने की संभावना है, लेकिन एफआईआई इसको अभी रोके हुए हैं। और कल भी मैंने आप लोगों को बताया था कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे म्यूचुअल फंड वगैरह या इंश्योरेंस कंपनियां वगैरह, वो सब इससे धीरे धीरे अभी मार्केट से पैसा विथड्रॉ कर रही हैं। तो चूँकि एफ I I's इसमें बहुत ज़बरदस्त इन्वेस्ट कर रहे हैं, इसीलिए मार्केट हमें चढ़ता हुआ दिख रहा है, लेकिन इसमें फॉल आना तो बिल्कुल जैसा ही प्रॉफिट बुकिंग एफ I I करेंगे बहुत बड़ा फॉल आएगा, बहुत बड़ा फॉल। तो मैं तो ये कहूँगा कि चूँकि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस विथड्रॉ कर रहे हैं, आप लोग भी अब बिल्कुल सावधान रहिए, कुछ भी हो सकता है। तो अपने पोर्टफोलियो को मैंने बहुत दिनों से कह रखा है आप लोगों को, पिछले करीब 20-25 दिनों से मैं कह रहा हूँ कि अपने पोर्टफोलियो को आधा करिए और मार्केट जैसे जैसे ऊपर जाता है पोर्टफोलियो को आधा से भी कम करते जाइए, क्योंकि एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आएगी जब मार्केट गिरेगा, उस समय फिर आप इसमें इन्वेस्ट करिए, बहुत ज़ोरदार ग्रोथ देगा। तो अभी देखिए इसमें मौका है, अभी 718 के आसपास ये ट्रेड कर रहा है। और आप जानते हैं मैं जब भी टारगेट्स देता हूं तो आ, मतलब बड़ा ही संयमित टारगेट्स देता हूं। मैं ये नहीं कहूंगा कि 718 पे आप सारा माल खरीद लीजिए, ऐसा नहीं। आप अपने पोर्टफोलियो का एक पाँच परसेंट के आसपास का हिस्सा ही इसमें लगाइए, यही बोलूँगा मैं आपको। और उसमें भी चूँकि मार्केट ओवर वैल्यूड है तो उसका आधा लगाइए, यानी कि अगर आपका पोर्टफोलियो अगर एक लाख रुपए का है तो पाँच हज़ार रुपये आप इस स्टॉक को एलोकेट करिए। और पाँच हज़ार में भी चूँकि इस समय मार्केट ओवर वैल्यूड है तो सिर्फ ढाई हज़ार लगाइए या उससे भी कम लगाइए।
आप पंद्रह सौ पंद्रह सौ रुपया लगाइए या हज़ार रुपया लगाइए और मार्केट के फॉल का, अपॉर्चुनिटी का आनंद लीजिए। जब वो मार्केट फॉल होगा तो ये लगभग आपको साढ़े छः सौ छः सौ के बीच मिल सकता है। तो अगर उस समय इस प्राइस पे आपने ले लिया तो समझिए कि सोने पे सुहागा होगा और ये आपको बहुत बड़ा रिटर्न बना के देगा। इस समय मार्केट में अगर लगातार रैली बनी रहती है, जो लोग ट्रेड करना चाहते हैं वो आधा पैसा तो इसमें लगा ही सकते हैं डेफिनेटली। ये सिर्फ मैं एक लाख वालों के लिए बोल रहा हूँ, जिनका पोर्टफोलियो दस लाख का है वो अकॉर्डिंगली अपना पैसा बढ़ा सकते हैं। तो इसमें अभी सात सौ अठारह पर अगर आप ख़रीदारी करते हैं तो इसका जो नेक्स्ट टारगेट मुझे मुझे दिखता है वो नौ सौ रुपये के आसपास दिखता है और मतलब ये लगभग आपको आपका जो है करीब करीब पच्चीस परसेंट का रिटर्न बनता है। पच्चीस से ज़्यादा ही बनेगा शायद, पर पच्चीस के आसपास इसमें रिटर्न बनता है। और ये शॉर्ट टर्म में one month to three month के लिए मैं टारगेट दे रहा हूँ। Three month to six month के लिए पूछेंगे तो इसका जो मिनिमम टारगेट मुझे दिखता है वो ग्यारह सौ रुपया दिखता है। तो टोटल परसेंटेज जो यहाँ से बनता है सात सौ अठारह के से लेकर ग्यारह सौ का जो परसेंटेज बनता है आपको छः महीने में रिटर्न का, वो लगभग फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव परसेंट के आसपास मुझे दिखता है। तो ये बहुत बड़ी रैली के लिए तैयार है और ये एक ऐसा स्टॉक है जो मेरे नज़र में सबसे ज़्यादा ग्रोथ होने वाले स्टॉक्स में से ये है और आने वाले पाँच सालों में मैं इसको कम से कम यहाँ से पाँच गुना देखता हूँ। ये मेरा इस पर्टिकुलर स्टॉक के प्रति रिजॉल्व है। मैं काफ़ी दिनों से इसको फॉलो करता हूँ इस स्टॉक को, तो आप लोग भी इसमें मन बनाइए। और एक अपनी ओर से हमेशा प्रार्थना करता हूँ आप लोगों को, तो फिर से प्रार्थना कर रहा हूँ, बड़ी ही मेहनत से तमाम सोर्सेज से आप लोगों के लिए डाटा कलेक्ट करके फिर उसको एनालाइज करता हूँ, रिसर्च करता हूँ और तब आप लोगों के लिए ऐसे स्टॉक्स लाता हूँ जो सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी परसेंट का रिटर्न देते हैं आपको। आपने देखा होगा मेरे रिपोर्ट कार्ड सीरीज़ में कि कितने ज़बरदस्त रिटर्न्स दिए हैं। गोकुल एग्रो ने अस्सी परसेंट और पचहत्तर परसेंट, गोकुल एग्रो ने पचहत्तर परसेंट, ऑसम इंटरप्राइजेज ने अस्सी percent, Geojit finances, man industries सबने सिक्सटी सिक्सटी परसेंट का रिटर्न दिया है। और इस बार का भी जो मैं रिपोर्ट कार्ड आपके लिए लाया था तो आपने देखा पीएसयू बैंक्स में फोर्टी फोर्टी परसेंट रिटर्न आपको मिले हैं मेरे रिकमेंडेशन के बाद। तो मैं चूँकि बहुत मेहनत करता हूँ आप लोगों से, तो आपसे सिर्फ इतनी अपेक्षा रखता हूँ कि मेरे इस मेहनत को सम्मान देंगे, मेरे परिश्रम को सम्मान देंगे और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। बस इतनी ही प्रार्थना है, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए अपने मित्रजनों परिवारजनों के साथ। इसके अलावा अभी ये वीडियो के साथ बने रहिए, क्योंकि मैं हमेशा कुछ कुछ चीज़ें बाद में बताता हूँ आप लोगों को। ये तो एक स्टॉक का Indepth Analysis मैंने बताया IOLCP का। देखिए, इसके अलावा मैं चार स्टॉक्स आप लोगों को बताने वाला हूँ जो अभी बहुत नियर टर्म में विस्फोटक ढंग से बढ़ने वाले हैं, जिनका प्राइस बहुत ज़बरदस्त बढ़ने वाला है। और ये सब मैं आपको Indepth Analysis में पहले भी बता चुका हूँ। तो मैं आपको बताऊँ, सबसे पहले इस फहरिस्त में अरबिंदो फार्मा जो है लगभग 850 के आसपास आप लोगों को मैंने रिकमेंड किया था और वो बढ़कर 915 के आसपास इस समय ट्रेड कर रहा है। और यहाँ से जो यहाँ ऑलरेडी आपको 8% का ये बेनिफिट दे चुका है मेरे रिकमेंडेशन के बाद, और इसमें 10 से 15% का अपसाइड अभी बाकी है। इसका जो मैं नेक्स्ट टारगेट देखता हूँ 1000 टू 1050 के आसपास देखता हूँ। मैं आप लोगों से यही आग्रह करूँगा कि अगर इसमें 8 से 10% का आपको रिटर्न मिल जाए तो इससे निकल आइएगा जब तक मार्केट ओवर वैल्यूड है। हाँ, अगर मार्केट फॉल कर जाता है तो फिर तो अपॉर्चुनिटी ही अपॉर्चुनिटी होगी, और फिर जो इसमें गेन का जो अपॉर्चुनिटी आएगा वो 30-40% के आसपास आएगा एक बार अगर मार्केट फॉल करता है तो। लेकिन अभी इस मार्केट की बात कर रहा हूँ मैं, इस चलते हुए मार्केट की, इसमें 8-10% मिले तो डेफिनेटली निकल जाइएगा, ज़्यादा प्रोलॉन्ग मत रहिएगा इसमें। जब मार्केट गिरे तो फिर एक नई अपॉर्चुनिटी आएगी, फिर मैं आप लोगों के लिए एक नया अपडेट लेकर आऊँगा, तब की बात तब। अभी इसके बाद एक और स्टॉक की बात करना चाहूँगा मैं, Dhanuka Agritech की बात करना चाहूँगा। Dhanuka Agritech को लगभग 715 के आसपास मैंने आप लोगों को बोला था और Dhanuka Agritech आज लगभग 11% अप था, 11% माइंड बॉगलिंग, 825 का लेवल ऑलमोस्ट इसने टच किया और इसमें एक ज़बरदस्त रैली आई। तो अभी भी इसमें मेरे ख्याल से 15% का जो अपसाइड है वो बचता है, लेकिन आ, वो स्ट्रैटेजी बिल्कुल अपनाए रहिएगा जो मैंने बताया है आपको, उस स्ट्रैटेजी से मत हिलिएगा, क्योंकि अगर उस स्ट्रैटेजी स्ट्रैटेजी से डिगे तो <laughs> रिस्क आपका है, पैसा आखिर आपका है। मैं तो वैसे भी बाइंग रिकमेंडेशंस नहीं देता, आप लोगों को एजुकेशनल पर्पस से ही सब कुछ बताता हूँ और ये वीडियोस लाता हूँ आपके लिए, तो इसलिए कृपा करके मेरे रिकमेंडेशन को ध्यान में रखिएगा और इस बाइंग सिर्फ मेरे वीडियो को देखकर मत करिएगा, खुद का एनालिसिस करिए, खुद स्टडी करिए, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से बात करिए। उसके बाद देखिए तीसरा स्टॉक Apollo Tri कोट, जिसके बारे में मैंने परसों भी बताया है, ये भी बहुत विस्फोटक ढंग से बढ़ रहा है और आज इसने हाल में 715 का लेवल टच किया था और वहाँ से फिर 844 तक ये पहुँच चुका है। तो मेरे विचार से Apollo Tri कोट में नज़र बनाए रखिए। अभी भी इसमें मुझे लगता है कि 8 से 10% का जो अपसाइड है वो बाकी है। La Opala, La Opala आज काफ़ी बेहतरीन ये इसमें एक बढ़ोतरी हुई थी और 241 के आसपास ये अभी ट्रेड कर रहा है। और जो मैंने इसका टारगेट ऑलरेडी आप लोगों को दे रखा है Indepth Analysis, इन चारों पे मैं Indepth Analysis प्रेजेंट कर चुका हूँ अरबिंदो फार्मा को छोड़ के ये जल्दी ही आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। La Opala 241 पर अभी आज चल रहा है और 290 का इसका टारगेट है, तो अभी भी इसमें लगभग 20% के आसपास का अपसाइड बचा हुआ है। तो इन चार स्टॉक्स पे ध्यान रखिए। आप जानते हैं कि मैं Indepth Analysis के साथ आप लोगों के लिए Swing Trade के लिए चार स्टॉक्स भी लाया करता हूँ और इंट्राडे के लिए मैं आप लोगों को कभी इनकरेज नहीं करता हूँ, क्योंकि इंट्राडे में कुछ दिन कमाई हो जाती है, फिर बिल्कुल नहीं होती, फिर बिल्कुल लॉस में चला जाता है। तो मिला जुला कर आदमी प्रॉफिट में क्या रहेगा, लॉस में ही रहता है। मेरी ओर से जो जो लोग एक्सपर्ट नहीं हैं इंट्राडे के, मैं नहीं बोलूँगा कि वो इंट्राडे करें। मैं उन लोगों को Swing Trade के लिए हमेशा इनकरेज करता हूँ या फिर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए इनकरेज करता हूँ। ये था मेरा आज का स्टॉक IOLCP, जिसमें कि काफ़ी अपसाइड दिख रहा है मुझे। और अगर पाँच साल तक आप होल्ड करते हैं तो ये कम से कम पाँच गुना दिख रहा है मुझे, मैंने बता दिया आपको। मिलता हूँ आप लोगों से इसी तरह के एक ज़बरदस्त स्टॉक के साथ कल फिर। तब तक के लिए आ, मैं अपनी ओर से एक एक आखिरी एक बार क्षमा प्रार्थना कर लूँ, क्योंकि वीडियो की क्वालिटी वगैरह अच्छी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो है मैं इस समय गांव में आया हुआ हूँ, यहाँ पर थोड़ा इंटरनेट वगैरह का प्रॉब्लम है और चार्जिंग वगैरह का, बिजली वगैरह की भी थोड़ी सुविधा नहीं है, तो इसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।